हाय गाइस, साहिल here. तो जो पुरानी कल वाली वीडियो थी मेरी, उसमें मैंने ये बताया था कि कोविड टेस्ट कैसे बुक करना है और मतलब आपको डे टू टेस्ट बुक करना पड़ेगा, वैक्सीनेशन स्टेटस क्या है, ये सब चीज़ें हैं। लेकिन अब जो है कि वो रूल्स चेंज हो गए हैं, तो लेकिन रूल्स अभी सेवेंथ डेट से चेंज होंगे, सेवेंथ की फोर्थ, मतलब जब भी फोर ए एम बजेंगे सुबह के चार बजे से सेवेंथ डेट को रूल्स चेंज हो गए हैं। आपको कोविड टेस्ट बुक नहीं करना है, लेकिन वो बड़ा पूरा बड़ा कॉन्सेप्ट है, उसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जो कि इससे नेक्स्ट वाली वीडियो होगी। लेकिन आज की बात करते हैं अभी, क्योंकि आपको passenger locator form irrespective of के रूल्स चेंज हुए हैं या नहीं हुए हैं, आपको passenger locator form fill करना ही करना पड़ेगा। तो पहले उसकी बात कर लेते हैं कि आपको passenger locator form कैसे फिल करना है। तो अभी मैं आपको जो लिंक बता रहा हूँ, आप उस लिंक पे जाना या फिर आप डिस्क्रिप्शन में देख लेना, या फिर जो ये साइट है अभी इस पे चल रहा है लिंक, मैं आपको उस पर करके दिखाता हूँ। पहले फिल ये वाली साइट पे जैसे आप मतलब वो जो भी डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा, आपको उस लिंक पे जाना है और आपको यहाँ पे आप मिल जाएगा आपको passenger locator form, और उसमें नीचे नीचे जाओगे आप लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट नाउ करना है। और आपको ये इसमें ना ये वाली चीज़ ध्यान रखनी है कि ना फोर्टी एट आवर्स पहले ही आपको फिल करना है, उससे पहले का अगर आप फिल करोगे तो आपका वैलिड नहीं रहेगा passenger locator form. तो आप पहले स्टार्ट नाउ करो यहाँ पे, और अभी आपको बोल रहा है do you have a passenger locator form account, तो आप नो करना इधर, ठीक है। उसके बाद no start a new passenger locator form, account create करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप करो यहाँ पे कंटिन्यू। ईमेल एड्रेस दो कोई भी अपनी, सपोज मैं डाल रहा हूँ, उसके बाद नहीं चाहिए भाई पासवर्ड। अपना मतलब आपको ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद अपना पासवर्ड कोई भी आप नया क्रिएट कर सकते हो, नोट नाउ करो। फ़ोन नंबर डालो, जैसे कि कोई भी आप अपना भी, अपना इंडिया का भी डाल सकते हो या नॉर्मली भी डाल सकते हो।
इसमें ना आपको ना जो ये passenger locator form का ना ये वैल्यू है कि ना आपको ना सेकंड या थर्ड डे ना आपके पास फ़ोन आता है। मेरे पास सेकंड डे पे ही फ़ोन आ गया था कि आप क्या कर रहे हो, आपको रूल समझ आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, आपको होम क्वारंटाइन करना है। लेकिन आजकल ना फ़ोन आ नहीं रहे हैं तो, और वो भी ना वो सेलेक्टिव होता है कि आपको कभी कभी फ़ोन आते हैं, मतलब एक रैंडम लोट होता है, उसके उस लोट में जितने भी बंदे हैं उसको फ़ोन कर दिया, बाकियों को छोड़ दिया, तो वो डिपेंड करता है, वो रैंडम है। अगर आपका लक होगा तो आपके पास फ़ोन आएगा, वरना नहीं भी आ सकता है, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है। फिर अपना कोई भी नाम डालो, A B C X Y Z, अपना male female, date of birth, कोई भी एड्रेस डाल दो अपना, जो मतलब कोई भी नहीं, जो आपका एड्रेस है वो डालना है, मेन जो आपका एड्रेस है जो आपने, क्योंकि ये passenger locator form यही है कि आपको लोकेट करेंगे कल को आप नहीं, आप पॉजिटिव मिल जाते हो या आपकी फ़्लाइट में भी अगर कोई बंदा पॉजिटिव मिल जाता है ना तो उसको भी ये लोग क्वारंटाइन करने के लिए बोलते हैं, तो इसीलिए आपका ज़रूरी है। और कई बार ना रैंडम चेकिंग भी हो जाती है आपके एड्रेस पे आके कि आप कहाँ हो, तो मतलब ऐसे गलत वगैरह कुछ मत फिल करना, तो आप सही वाला चीज़ वो करना, ठीक है। पासपोर्ट की डिटेल्स डालनी है आपको। और अपने जो भी पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट है वो डालनी है आपको यहाँ पे, ठीक है। अब क्योंकि हम आप सब लोग स्टूडेंट्स हैं तो आपको स्टे इन यूके करना है, और ऐसा नहीं है कि आप मतलब ट्रैवलिंग के लिए आ रहे हो या टूरिस्ट वीज़ा पे आ रहे हो, तो आपको स्टे इन यूके करना है। तो इधर London हीथ्रो ही डालना है आपको, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ जितने भी लोग हैं वो सब एल एच आर उतरेंगे। अगर आप नॉर्मल बर्मिंघम वगैरह उतर रहे हो या डायरेक्ट उस वाले एयरपोर्ट पे उतर रहे हो या स्कॉटलैंड जा रहे हो आप डायरेक्टली, तो यहाँ पे वही वाले एयरपोर्ट का नाम लिखना आप, क्योंकि हर एक एयरपोर्ट का नाम होगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इंडिया या पाकिस्तान या बांग्लादेश या नेपाल, जो भी जहाँ से भी है अपना अपना वही डालना। जो भी आपकी कंपनी है, जैसे कि विस्तारा अगर हम डाल रहे हैं तो विस्तारा, अपनी फ़्लाइट डाल दो जो भी है। ये सब इसीलिए पूछा जा रहा है क्योंकि अगर आपकी फ़्लाइट में कोई भी बंदा पॉजिटिव होगा तो आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा, वो आपको कांटेक्ट करेंगे कि अगर मान लो कोई बंदा इकॉनमी में पॉजिटिव मिल रहा है तो वो आपको इकॉनमी वाले लोगों को सिर्फ मतलब बात करेंगे उनसे या उनको कांटेक्ट करेंगे। या अगर बिजनेस क्लास में कोई बंदा पॉजिटिव मिल रहा है तो वो बिजनेस क्लास वालों को ही सिर्फ कांटेक्ट करेंगे ताकि उन लोगों का क्वारंटाइन करा सके। तो अब यहाँ पे when do you plan to arrive in UK, suppose eight डाल देता हूँ मैं इधर। ये वैसे भी ऑप्शनल है कि कब छोड़ रहे हो, वरना अगर आप डाल भी सकते हो तो ये सपोज 2024 डाल दिया आपने। तो इसमें आपको यहाँ पे नो फिल करना है क्योंकि हम मतलब हम तो इंडिया में ही रह रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है ऐसी, और हम कोई भी और टेरिटरी वगैरह प्लान नहीं कर रहे हैं जाने की। और आप जो आपके इंडिया से डिपार्चर डेट है वो आपके यहाँ पे जाएगी 2022। नो, कोई भी हमने कहीं पे भी और नहीं गए हैं इंडिया में ये सब लोग, ठीक है। वेरिफिकेशन यस, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको ये बोल रहा है कि आपको जो कोविड वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट है वो लेके आना पड़ेगा। तो जो भी आपका सेकंड डोज का सर्टिफिकेट है वो लेके आना याद से। फुली वैक्सीनेटेड है और यहाँ पे आपका इंडिया जाएगा। कोई माइनर नहीं ट्रैवल कर रहा है, नो कर दो। और आप सबके पास यहाँ पे गवर्नमेंट अप्रूव्ड एक्सेप्शन है सेल्फ आइसोलेशन से। एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं क्योंकि ना इसमें अभी सेवन डेट से देखो, अब यहाँ पे ना जो लोग इसको नाइन्थ डेट के बाद फिल कर रहे हैं ना, उन लोगों को सेल्फ टेस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है, उनको एग्जेम्प्ट कर देगी गवर्नमेंट। अगर आप संडे नाइन जनवरी के बाद आप फिल कर रहे हो ना passenger locator, मतलब आपकी फ़्लाइट चार बजे के बाद है, मतलब नाइन्थ डेट को नाइन जनवरी को चार बजे के बाद अगर आपकी फ़्लाइट है तो आपको यहाँ पे नो करना है, ठीक है। I have a government approved exemption. और अगर आपकी फ़्लाइट नौ तारीख को पहले है, नौ तारीख के चार बजे से पहले आपकी फ़्लाइट लैंड कर रही है यूके में, तो आपको I need to self isolate करना पड़ेगा। वो आपको दो दिन के लिए करना पड़ेगा जब तक आपके पास नेगेटिव कोविड रिजल्ट नहीं आ जाता है।
ठीक है, आपको जो भी अभी आपने ऊपर एड्रेस दिया था आपको वही फिल करना है, येस करना है इधर, सेव एंड कंटिन्यू। उसके बाद यहाँ पे येस करना है कि आपका यही एड्रेस है, और जो आपका यहाँ पे एड्रेस है, मतलब जैसे कि अगर हमने एट्थ को हम अराइव कर रहे हैं इधर, तो एट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू, और जब आप छोड़ोगे इधर से, मतलब वो आप फ्यूचर में कोई भी डेट डाल सकते हो, जैसे कि एट सितंबर डाल दिया ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। नो, कहीं और आप मतलब स्टे नहीं कर रहे हैं, और अगर भरना भी मत, क्योंकि यहाँ पे ना दिक्कत हो जाएगी आपको कि वो आपका क्वारंटाइन ट्रैक नहीं कर पाएंगे। और passenger locator form का तो पॉइंट ये है कि वो आपको ट्रैक करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे N H S track and trace scheme है, उसके लिए ज़रूरी है सब कुछ। ठीक है, are you required to book COVID nineteen test package when you arrive in UK. अब यहाँ पे ये वाला सीन आता है कि जिन लोगों की नाइन्थ जनवरी से बाद में फ़्लाइट है ना, नाइन्थ जनवरी के बाद की फ़्लाइट है, उन लोगों को ये टेस्ट पैकेज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट के रूल्स चेंज हो गए हैं। और नाइन जनवरी के चार बजे के बाद जिन लोगों की फ़्लाइट है उन लोगों वो लोग एग्जेम्प्ट है। तो, तो अभी यहाँ पे आके आपको are you required to book COVID nineteen test package लिखना है। यहाँ पे आपको उसकी रेफरेंस नंबर लिखनी है, और बुकिंग रेफरेंस नंबर मैं यहाँ से पिक कर लेता हूँ अपनी। ठीक है, अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है कि आप अपनी सारी सारी चीज़ें रिव्यू कर लो इधर, ये सारी चीज़ें सब कुछ। और जैसे आप कंटिन्यू करोगे, अब आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन फिल करना है, और जैसे आप सबमिट करोगे ना, आपके पास ऐसा फॉर्म ईमेल पे आ जाएगा। ये सारा फॉर्म आपको ईमेल पे भेजेंगे वो, और यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स लिखी होंगी कि आपका साइल मतलब आपका नाम, आपका पासपोर्ट नंबर, कौन सी फ़्लाइट से ट्रैवल कर रहे हो, उस फ्लाइट का नंबर, जो आपकी रेफरेंस है, जो इस आपका passenger locator form है उसकी रेफरेंस है, आपका टेस्ट पैकेज रेफरेंस, ये सारी चीज़ें आपका इधर है कि आप कहाँ पे उतर रहे हो, आपकी फ़्लाइट का नाम क्या है। ये मेरा passenger locator form है जो मेरा सिक्स सितंबर का है। तो ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है, मतलब ये सारी चीज़ें फिल करके आपके पास डिक्लेरेशन आ जाएगा। बस यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इसको सबमिट करना है और आपके पास आ जाएगा passenger locator form. बस यही passenger locator form है, आपको और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और इधर ना एक मेन चीज़ ये है कि सीट नंबर की भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है इधर, क्योंकि अगर आपके सीट के पास वाले लोगों को कोविड होगा ना तो आपको क्वारंटाइन करने के लिए बोलेंगे, और अगर पास वाले बंदा नहीं होगा और दूर का होगा तो फिर वो आपको एग्जेम्प्ट भी कर सकते हैं, तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है।
तो गाइज़ ये वीडियो थी आज की passenger locator form कैसे फिल करने हैं और गवर्नमेंट ने ना चेंज कर दिए हैं रूल। तो मैं शायद ना नई वीडियो में भी आप लोगों को बताऊं कि passenger locator form कैसे फिल करना है, क्योंकि ना उसमें ना दो तीन जगह पे आपको एग्जेम्पशन मिलेंगी, जैसे कि कोविड टेस्ट बुक करते हुए और कोविड टेस्ट कैसे फिल करना है। मतलब कोविड टेस्ट क्योंकि अभी फिल ही नहीं करना है तो कोविड टेस्ट बुक करने की ज़रूरत नहीं है। और जब आप वहाँ पे जैसे यहाँ पे ऑप्शन आ रहा था ना कि हम एग्जेम्प्ट हैं, तो आपको वो एग्जेम्प्ट फिल करना पड़ेगा और वहाँ पे कोविड रेफरेंस नहीं आएगी, तो आपके पास दो तीन ऑप्शन एक्स्ट्रा हो जाएंगे। तो मे बी मैं आपको वो दोबारा वीडियो बनाऊँ इसकी passenger locator form की। लेकिन वो रूल्स अप्लाई हो रहे हैं चार सुबह के चार बजे के, जनवरी नाइन के सुबह के चार बजे के बाद के, तो उन लोगों को एग्जेम्प्ट करेंगे और उनको सिर्फ लेटरल फ्लो टेस्ट बुक करना है, जो कि आप सात जनवरी को चार बजे के बाद कर सकते हो। तो ये आपको ध्यान रखना है, आपको लेटरल फ्लो टेस्ट बुक करना ही करना पड़ेगा। अब जैसे कि कोविड, कोई भी बंदा कोविड नाइन्टीन टेस्ट पे पैसे ना खर्च करे और लेटरल फ्लो टेस्ट बुक करे। बस आज की वीडियो में इतना ही है। बाकी मैं अभी आपको जो नए रूल्स आए हैं उसकी वीडियो मैं आपको कल बताऊंगा कि क्या रूल्स हैं और क्या वो हैं। बाकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग खुद भी पढ़ सकते हो। तो फिर मिलते हैं आपको, bye bye, love from London, boy from India.